नमस्कार दोस्तों, Lalit Jyotish samadhan में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि पितरों के नाम का जो दिया दीपक जलाया जाता है, ये जलाना ठीक होता है या गलत होता है, या हम ये कह सकते हैं ये किस समय जलाना ठीक होता है और ये किस समय जलाना गलत होता है। दोस्तों देखिए दोस्तों, pitrapaksh स्टार्ट होने वाले हैं। ये आरंभ होंगे 2 सितंबर 2020 से। तो इस pitrapaksh में हम कुछ विशेष जान लेते हैं पितरों के बारे में कि क्या पितरों का दिया आपको इस pitrapaksh में जलाना ठीक रहेगा या नहीं रहेगा। देखिए दोस्तों, अमूमन ऐसा बताया जाता है कि पितरों को खुश करने के लिए आप दक्षिण दिशा की तरफ मुंह करके एक दीपक जलाएं, अपने पितरों का नाम लें और अपने पितरों की शांति की आप मनोकामना करें। ये उपाय आपको बहुत साधारण रूप से सुनने के लिए मिल जाएगा, पर क्या ये उपाय सबके लिए करना ठीक रहता है? ये एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हम सबके लिए। देखिए दोस्तों, पितरों को खुश करने के लिए हम तरह-तरह के उपाय करते रहते हैं, जिसमें से ये दिया जलाना भी एक उपाय है। लेकिन दोस्तों, यहाँ मैं आपको बहुत क्लियर कट रूप से बता दूं कि अगर आपके घर में कोई नेगेटिव एनर्जी है, कोई भूत प्रेत बाधा, कोई जादू टोना या इस प्रकार की कोई भी दिक्कत आपको घर में महसूस होती है, अगर आपके घर के किसी भी सदस्य को आपके घर में कोई नेगेटिव चीज़ दिखती है या कोई चीज़ खड़ी हुई नज़र आती है या ऐसा लगता है जैसे पीछे कोई खड़ा तो नहीं हुआ, और भी नेगेटिव एनर्जी से संबंधित काफ़ी सारे लक्षण हैं जो घर में महसूस होते हैं। अगर आप भाई और बहनों में से किसी को भी इस प्रकार की नेगेटिव एनर्जी की समस्या आपके घर में महसूस होती है तो आप पितरों के नाम का दिया दीपक बिल्कुल भी ना जलाएं। आपको सुनने में थोड़ा सा अलग, अजीब, अटपटा लग सकता है, लेकिन ये बात बिल्कुल सच है। अगर घर में आपको नेगेटिव एनर्जी अनुभव हो रही है तो आप पितरों के नाम का दिया बिल्कुल मत जलाइए। इस चीज़ को नोट करके रख लीजिए। अब इसका मैं आपको कारण बता देता हूं कि आखिर कारण क्या है।
देखिए दोस्तों, अगर आपके पितृ स्ट्रांग होते या आपने अपने पितरों की सेवा पहले से करी होती, उनके नाम का दान पुण्य करा होता या उनके नाम से जो भी पिंडदान, तर्पण या कोई भी पूजा पाठ, किसी भी प्रकार का दान पुण्य कर्म होता है, ये आप शुरू से ही करते हुए आए होते तो आपके घर में नेगेटिव एनर्जी आती ही नहीं। ये बिल्कुल गारंटेड बात है, शत प्रतिशत सच बात है ये। अगर आपके पितृ स्ट्रांग होते तो आपके घर में वो नेगेटिव एनर्जी कदम ही नहीं रखती। यहाँ एक चीज़ आपको और बता दूं कि आपके जो पड़ोसी के पितृ होते हैं वो आपके लिए प्रेत हो जाते हैं। तो अगर आपके घर के द्वार पर खड़े हुए जो आपके पितृ हैं वो कमज़ोर पड़ चुके हैं, तभी किसी और के जो भी आप पितृ समझ लीजिए जो आपके लिए प्रेत हो गए हैं या किसी भी प्रकार की कोई नेगेटिव एनर्जी है, अगर वो आपके घर में प्रवेश कर चुकी है तो ये बात आप मान के चलिए कि आपके पितृ स्ट्रांग नहीं हैं और आपने उनके लिए कुछ नहीं किया, आपने उनके नाम से कोई दान पुण्य नहीं किया, क्योंकि अगर ऐसा किया होता तो ऐसा होता ही नहीं। अब ये जानिए कि अगर आपके घर में नेगेटिव एनर्जी है और अब आप अपने पितरों के नाम का दीपक जला रहे हैं या उनको कोई भोग लगा रहे हैं तो क्या होगा। देखिए, क्योंकि पितृ तो आपके पहले से ही कमज़ोर थे और अब आप जो भी पूजा या दिया अपने पितरों के नाम का जलाएंगे उसका फल मिलेगा आपके घर में जो उपस्थित नेगेटिव एनर्जी है उसको, और जैसे जैसे उसको ये फल मिलेगा वो नेगेटिव एनर्जी बहुत ही अधिक स्ट्रांग होती हुई जाएगी, वो बहुत ही अधिक प्रबल होती हुई चली जाएगी। आप बहुत से उपाय करवाएंगे, उतारे करेंगे, तरह तरह के उपाय करते रहेंगे, लेकिन अंत में पाएंगे कि घर से वो नेगेटिव एनर्जी नहीं जा रही, क्योंकि आप अनजाने में उस नेगेटिव एनर्जी को भोग प्रसाद चढ़ा रहे हैं और जिससे वो उसका बल जो है लगातार बढ़ता हुआ चला जा रहा है। दोस्तों, ये बिल्कुल सच बात है। अगर आप में से कोई भी भाई बहन नेगेटिव एनर्जी का अनुभव अपने घर में कर रहा है, घर में बोला मैंने खास तौर पे घर में किसी व्यक्ति विशेष पर नहीं, तो पितरों के नाम का दिया ना जलाएं, ना ही उन्हें कोई भोग लगाएं। इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको एक चीज़ और बता देता हूँ। हमारे बहुत से भाई और बहन ऐसे हैं जो पितरों के नाम का दिया जलाने के साथ-साथ उनको किसी ना किसी वस्तु का भोग भी लगाते हैं और बाद में उस भोग को खुद ही खा लेते हैं। दोस्तों, ऐसा आप बिल्कुल ना करें, क्योंकि अगर आप पितरों के नाम का जो भोग लगा रहे हैं अगर आप उसको खाते हैं तो ऐसा मान लीजिए कि आप उनको स्थान दे रहे हैं अपने शरीर में। आपके पितृ कितने भी अच्छे थे या कैसे भी थे, अगर आप उन्हें अपने शरीर में जगह दे रहे हैं तो वो अपनी पर्सनल इच्छा पूर्ति की हेतु आपका अनजाने में अहित भी कर सकते हैं। इस चीज़ को आप बहुत ध्यान से समझ लीजिए। मान लीजिए आपके कोई भी सगे संबंधी थे, पिता थे, माता थे, भाई थे, बहन थे, वो चले गए किसी भी कारण या किसी भी उम्र में और उनकी कोई इच्छा अधूरी रह गई और आपने अगर जाने अनजाने में उन्हें अपने शरीर में स्थान दे दिया तो ये आप मान के चलिए कि वो अपनी इच्छा पूर्ति करेंगे और इस इच्छा पूर्ति में हो सकता है आपका कोई नुकसान हो जाए। हालांकि वो जानबूझ के नहीं करते, लेकिन ये चीज़ें ऐसी होती हैं कि जाने अनजाने में ही आपका नुकसान हो जाएगा। उनको लगेगा कि वो आपको प्यार दे रहे हैं, लेकिन आपको शारीरिक रूप से नुकसान होना शुरू हो जाएगा। तो ऐसे भाई और बहन जो पितरों के नाम का भोग लगाकर खुद खाते हैं उसे ना खाएं। आप उसे अगर पक्षियों को डालें या फिर गाय माता को खिला दें या किसी भी पशु पक्षी को उसे खिला दें, कौओं को खिला दें। कौओं को खिलाना बहुत अच्छा रहता है, गाय को खिलाना बहुत अच्छा रहता है। इस प्रकार से आप करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। तो दोस्तों, आप सभी से मेरा निवेदन है कि अगर आप लोग दक्षिणमुखी दीपक जलाते हैं तो पहले ही जलाना शुरू कर दें ता, ताकि आपके पितृ स्ट्रांग हो, उनको बल मिले। अपने पितरों के नाम से दान पुण्य ज़रूर करें। ऐसा ना हो कि अब नेगेटिव एनर्जी का घर में प्रवेश हो गया है, चलो अब अपने पितरों को स्ट्रांग करते हैं, अब उनको बल देंगे। ऐसा बिल्कुल ना करें। अपने पितरों के लिए हमेशा ही दान पुण्य करें। देखिए, दान पुण्य कभी भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इस वीडियो का मकसद ये था कि आप पितरों के नाम का दिया तब ना जलाएं जब आपके घर में नेगेटिव एनर्जी का वास हो गया है। दूसरा, उनके नाम का भोग आप ना खाएं। तो दोस्तों, इस वीडियो को अपने दोस्तों और रिश्तेदारों तक पहुंचाइए ताकि वो इस वीडियो का लाभ उठा सकें और पितरों से संबंधित दीपक का सच जान सकें। ये दिया सरसों के तेल का अमूमन जलाया जाता है। तो चलिए दोस्तों, इसी के साथ आप सबसे मैं आज के लिए विदा लेना चाहूँगा। नमस्कार दोस्तों, जय श्री राम।